So welcome back everyone, कैसे हो आप लोग? होपफुली बहुत बढ़िया हो गया। मैं हूं आपका होस्ट प्रतीक और आ गया हूं आप सभी के लिए एक नया क्लास लेके, एक नया सेशन लेके। अब जब भी कभी हम लोग बात करते हैं ऑपरेटर्स की, तो ऑपरेटर्स को हमें परफॉर्म करने के लिए एक टेबल की नीड पड़ती है जो कि कहलाती है ट्रुथ टेबल। ट्रुथ टेबल पे जाने से पहले मैं कुछ बेसिक ऑपरेशंस करवा के आपको दिखा देता हूं। जैसे लिखा हुआ है ए प्लस बी, ठीक है, मान लेते हैं ए की वैल्यू क्या है, जीरो है, बी की वैल्यू क्या है, वन है। सबसे पहली चीज क्या हुई कि ये प्लस का साइन किसके लिए है, और के लिए है, तो आउटपुट क्या आना चाहिए, आउटपुट आ जाएगा सिंपल सा, जीरो है और वन है तो आपका वन आ जाएगा, क्योंकि एनी ऑफ दी ट्रू। फिर है ए डॉट बी, यही होता तो यहां पे आउटपुट क्या आ जाता, इस केस में आउटपुट जीरो आ जाता, क्योंकि ये क्या है आपका एंड है। क्लियर हुआ यहां तक सभी को अच्छी तरीके से? ये क्या हो जाता है आपका एंड हो जाता है। आगे हम लोग मूव करेंगे, यहीं पे अगर लिखा होता ए डैश प्लस बी, ए की वैल्यू जीरो है, बी की वैल्यू वन है, तो इस पर्टिकुलर केस में क्या हो जाता, ए डैश सबसे पहली चीज वन हो जाता plus one which is equal to one, इसका भी आउटपुट क्या आता वन। तो किस तरीके से हम लोग सॉल्व करते हैं ये आपको क्लियर हुआ। अब लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि ये तो केवल और केवल किसका दिखा रहा है आपका, एक सेट ऑफ वैल्यूज का। यूजर तो कुछ भी डाल सकता है ना, तो अपनी मशीन्स को कैसे चेक करें, मशीन्स के क्या पॉसिबल इनपुट क्या पॉसिबल आउटपुट आ सकते हैं, ये कैसे पता चले। तो उसके लिए हमारे पास आती है ट्रुथ टेबल। ट्रुथ टेबल का काम ये होता है, केवल इसने क्या बताया बेटा, जीरो और वन बताया। ऐसा भी तो हो सकता था ये वन हो सकता था, ये जीरो हो सकता था ना, या फिर ये दोनों वन वन हो सकते थे ना, ये आपका वन हो सकता था, ये आपका जीरो हो सकता था ना, इस तरीके से कुछ। तो आपका सिंपल सी चीज है, when all the, when we take all the possible inputs and outputs of a, of the given variable, of the what, given variable, ठीक है, सभी लोग ध्यान से, जब भी कभी हम लोग गिवन वेरिएबल्स का सेट ऑफ आउटपुट की बात करते हैं, कितने आ सकते हैं और सेट ऑफ हमारे इनपुट्स कितने जा सकते हैं, उस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रुथ टेबल बोलते हैं। ठीक है, when we take all the possible inputs and outputs of the given variable in the tabular format, then it is known as truth table. तब वो क्या कहलाता है हमारा? ट्रुथ टेबल कहलाता है। ट्रुथ टेबल का काम क्या होता है बच्चे? सिंपल सी चीज है, जैसे एक वेरिएबल ए रहा, दूसरा वेरिएबल बी रहा, तो अब इसके क्या क्या पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। एक जैसे हुआ जीरो हुआ, जीरो हुआ, एक जीरो हुआ, वन हुआ, एक वन हुआ, जीरो हुआ, वन हुआ, वन हुआ, तो ए और बी का पॉसिबल कॉम्बिनेशन। और हमारे पास एक्सप्रेशन है for example A plus B, यही वाली हमारी एक्सप्रेशन है। तो हमने क्या किया, ए प्लस बी यहाँ पे लिखा। तो अब हमारे पास ए और बी के क्या क्या अलग अलग कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, ठीक है, और सिंपल सी चीज है क्या क्या हमारे पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकते हैं उसके हिसाब से। जैसे यहाँ पे जीरो, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, कैसे किया? यहाँ पे क्या लगा हुआ है, और लगा हुआ है। Any of the input is true? No. Any of the input is true? Yes. Any of the input is true? Yes. Any of the input is true? Yes. And the question is, sir binary operator कितनी भी वैल्यूज ले सकता है पर आउटपुट सिर्फ सिंगल वैल्यू नहीं देगा। देखिए सिंपल सी चीज है यहाँ पे कि आपका कितनी भी वैल्यूज का मतलब क्या हुआ कि a प्लस बी, समझिएगा बेटा ध्यान से, इसका मतलब ये होता है कि a plus B plus C plus D plus E plus F plus G plus H कुछ भी करा दो कितनी भी बड़ी, लेकिन फाइनली आउटपुट कैसा आएगा, सिंगल आएगा, या तो वन आएगा या फिर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक है, A dot B plus C dot D plus A negation, इससे भी आउटपुट आइदर वन आएगा या फिर क्या आएगा, जीरो आएगा, दोनों में से कोई एक आ जाएगा। क्लियर हुआ? तो ये होता है। और जितने पॉसिबल अलग अलग इनपुट्स के कॉम्बिनेशन हो सकते हैं उसको हम लोग क्या बनाते हैं, इनपुट एंड आउटपुट के कॉम्बिनेशन। तो ये हमने एक इसको टेबुलर फॉर्म दे दिया, तो ये क्या कहलाता है हमारा ट्रुथ टेबल। ठीक है, जैसे ही आप एक दो क्लासेस कर लोगे, जो थोड़ी एक्सप्रेशंस के बारे में मतलब कैसे काम करता है ट्रुथ टेबल, कहां पे क्या करता है, वो आप सभी को जब क्लियर आउट हो जाएगा उसके बाद जाके मैं आपको क्या बताऊंगा कि इसका जो है आ, कह सकते हैं टेक्निकल एप्लीकेशन कहां पे होता है, कैसे होता है। अभी के लिए what you have to do is आपको ये समझना है कि ट्रुथ टेबल इज समथिंग जो कि आपको बताता है ऑल द पॉसिबल इनपुट्स क्या हैं और उससे आउटपुट्स क्या आ रहे हैं, और उनको टेबुलर फॉर्मेट में जब हम लोग सेट कर देते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रुथ टेबल बोलते हैं। सभी को यहाँ पे अच्छी तरीके से क्लियर है, सभी को यहाँ पे अच्छी तरीके से क्लियर है। प्लीज कमेंट सेक्शन के अंदर सीसी लिख दीजिएगा, कमेंट सेक्शन के अंदर क्या कर दीजिएगा, सीसी लिख दीजिएगा।